बाईयों मेरा मंत्र है ना खाता हूँ ना खाने दूंगा और इसलिए बाईयों मैंनो मुझे यहां विकास करना है मुझे यहां सिख्षा की चिंता करनी है मुझे यहां किसानों को पानी पहुचाना है मुझे यहां किसानों को उनकी फसल पर पूरी कीमत मिले इसका प्रबंद करना है मुझे नव-जमानों को रोजगार देना है मुझे माताओ बहनों को सम्मान देना है भाईयों बहनो ये जिन लोगों ने देश कर लूटा है उनके अच्छे दिन की गारेंटी मैंने नहीं दी और इसलिए उनके तो बुरे दिन और बुरे दिन आने वाले हैं क्योंकि ये देश लूटने नहीं दिया जाएगा मैं संत्री मन करके बैटाओं भाईयो बहनो मैं प्रधान सेवक हूँ लेकिन मैं एक प्रधान ट्रस्टी भी हूँ ये देश की संपत्ती आपकी संपत्ती है उसको लूटने नहीं दिया जाएगा और इसलिए मेरे भाईयो बहनो हमने जिन बातों को केंदर में रखा है उन बातों में हमारा प्रयाद यही है कि सारे कारणामे देश में देश इन कारणामों से मुक्ति होनी चाहिए बुरे दिनों से मुक्ति बुरे कामों से मुक्ति बुरे इरादों से मुक्ति बुरी नियत से मुक्ति कि मोदी जी की हैसियत नहीं है कि यूपी को गुजरात बना सके गुजराद बनाने का माइना मालूम है आपको गुजराद बनाने का मतलब क्या होता है पता है नेता जी गुजराद बनाने का मतलब होता है 24 गंटे बिजली 365 दिन बिजली हर गाउं गली में बिजली नेता जी आपकी बात सही है आपकी हैसियत नहीं है आप गुजरात नहीं बना सकते इसके लिए तो छपनीज का सीना लगता है आप मुझे आप मुझे प्रधान मंतरी मत बनाएए बाईयो भेनो आप मुझे प्रधान मंतरी मत बनाएए आप मुझे चोकीदार बनाएए चोकीदार और भाईयो भेनो मैं दिल्ली में जाकर के चोकीदार की तरह बैठूंगा और आपको विश्वाद दिलाता हूँ आप ऐसा चोकीदार बिठाओगे मैं हिंदुस्तान की तिजोरी पर कोई पंजा नहीं पढ़ने दूँगा इस देश के खजाने पर किसी पंजे को पढ़ने नहीं दूँगे अपित्रो और इसलिए मैं चोकीदार के नाते आपकी सेवा करना चाहता आपने उनको साथ साल दिये हमें साथ महने देखकर देखिए हम तक्दीर भी बढ़लेंगे तस्वीर भी बढ़लेंगे ये हमारी चोरी किया हुआ पैसा वापिस आना चाहिए के नहीं आना चाहिए ये काला धन वापिस आना चाहिए ये चोर लुटेरों से एक एक रुपिया वापिस नेना चाहिए इस रुपियों पर जन्ता का अधिकार है के नहीं है ये रुपिया जन्ता के काम आना चाहिए अरे एक बार ये जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है न उसने भी हम रुपिय ले आए न तो भी इंदुस्तान के एक एक जरी बादवी को मुफत में 15-20 लाद रुपिय युभी में बेचाए कि इसने रुपिय है काला धन वापिस आजाए जहां चाहों वहां रेलेल कर सकते मेरे देश वाशियों मेरे कर सब कुछ कि देश के लिए चोड़ा है मां लड़ाई लड़ रहा हूं आपके लिए हाई यो भनो ज्यादा से ज्यादा ये मेरा क्या कर लेंगे भाई नहीं बताईए क्या कर लेंगे अरे हम तो फकीर आदमी है जोला लेके चल पड़ेंगे जी और भाईयों बहनों ये फकीरी है जिसने मुझे गरीबों के लिए लड़ने की ताकत दी है भाईयों बैंकों के राश्टिकल हुआ था गरीबों के नाम पे हुआ था लेकिन इस देश के आधे से अधिक लोग थे जिन गरीबों को कभी बैंक के दरवाजे तक जाने का मौका नहीं बहुत जब मैंने कहा मैं सबसे पहले गरीबों का बैंक में खाता खुलवाऊंगा मैं पहले सबसे पहले गरीबों के ये बैंक में खाता खुलवाऊंगा तो लोग मेरी मजाक उड़ा रहे थे भाई ये बैनों खाता खुलवाया कर नहीं खुलवाया कर नहीं खुलवाया मैंने सिर् 30 दिसम्बर तक मुझे मोका दीजे मेरे भाईू है अगर 30 दिसम्बर के बाद कोई मेरी कमी रह जाए कोई मेरी गलती निकल जाए कोई मेरा गलती रादा निकल जाए आप जिस चौरा है मैं मुझे खड़ा करेंगे मैं खड़ा हो करके देश जो सजा करेगा वो सजा भुगतने के लिए तयार है हाई यो भेनो हर समस्या का समाधान आखिर विकांस में ही है पहले ऐसी सरकारे आके गई जिनको विकांस से नफ्रत जैसा माहूल उनके लिए सरकारी तिजोरी चुनाव जीतने के कारकमों में तबाह हो जाती थी हमारी कोशित यह है कि विकांस के वो बाते शाकार हो ताकि गरीब से गरीब की जिन्दगी में बढ़लाव लाने का अउसर तयार हो हमारे गरीबों का सजक्तिकरन हो भाई यो भेनो गरीबी क्या होती है गरीब कैसे जिन्दगी गुजारा करता है थंड ज्यादा पड़ जाए तो भी गरीब मरता है दूप जैदा निकल जाए गर्मी हो जाए तो भी गरीब मरता है बिमारी फेल जाए तो भी गरीब मरता है सारे संकट अगर किसी को जहलने पड़ते हैं वो गरीब को जहलने पड़ते हैं लेकिन दिल्ली में बैटी वी सरकार या लखनों में बैटी वी सरकार उनको गरिबी के खिलाब लड़ने की उनकी तैयारी नहीं है इच्छा नहीं है भातंग बादियों ने पुलवामा में हमारे 40 जवानों को मार दिया क्या मोदी को भी चुप रहना चाहिए था मोदी को सोजाना चाहिए था मोदी को भी क्या करे हम देख लेंगे हम समझेंगे है भी करके चुप रहना चाहिए क्या अगर पुरानी सरकार जैसा करना है तो आपने मुझे चुन करके बिठाया क्यों है मैं उनके जैसा करूँ आपको मंजूरे उन्होंने जो किया मैं करूँ मंजूरे मुझे देश की अपेक्षा के अनुसार काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए आप मुझे बताइए क्या हर हिंदुस्तानी पाकिस्तान को सबक सिखाना चाहता है कि नहीं चाहता है क्या हर इंदुस्तानी आतंगवाद को आतंगवादियों की बासा में जवाब देना चाहता अगर नहीं चाहता है क्या आतंगवाद को उखार फ्याग रेना चाहिए क्या इसके लिए मोदी ने हिम्मत से आगे बढ़ना चाहिए बगत बदल चुका है ये आपका चोकिदार चोकन्ना है बिचोलियों और ब्रस्चाचारियों की ये सारी बिचोलिया कल्चर को उस पर लगाम लगाई जा रही है अब सरकार और हम कामगार के बीच सीधा समवाद हो रहा है योजनाओं का सीधा लाप आपके बैंक खाते में जमा हो रहा है भाई और बहनों आपके इस चोकिदार की यही इमांदारी बिचोलियों और दलालों के हमदर्दों को जड़ा परेशान कर रही है उनकी निंदराम हो गई है और इसलिए वो जोर जोर से चिला रहे है पांच साल से दुकाने बंद पड़ी है दलाली बंद हो गई है बिचोलियों कमाई बंद हो गई है और इसलिए चिला रहे है जोर जोर से चिला रहे है मोधी हटाओ, मोधी हटाओ, मोधी हटाओ क्योंकि उनका दाना पानी बंद हो गया है लेकिन आपके आशिरवाद से करोनों लोग आज मुझे सुन रहे हैं मैं फिर भाइक बार कहना चाहता हूं देश के मद्दूरों का, देश के गरीबों का देश की माताओ बेहनों का, जो सपने लेकर के बैटे हैं ऐसे युआओं का मुझे परासिरवाद है